Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? तो I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज की वीडियो कुछ अलग होने वाली है। तो आज हम बनाएंगे eyebrow. तो eyebrow बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए क्या, वो हम देख लेते हैं। एक तो मुझे चाहिए eyebrow पेंसिल, दूसरा मुझे चाहिए प्लकर, उसके बाद मुझे चाहिए कैंची, और तीसरा मुझे चाहिए पाउडर। आप कोई सा भी पाउडर ले सकते हो। और जो मेन होता है वो होता है थ्रेड। eyebrow का जो थ्रेड होता है, धागा, वो हमें चाहिए। तो मैंने पेंसिल से इस तरह से आउटलाइन किया है। पहले अपनी eyebrow को जो है आउटलाइन कर लेते हैं, क्योंकि जो बिगनर्स होते हैं वो शेप नहीं दे पाते हैं अपनी eyebrow को। अपनी क्या, वो किसी और की भी बनाएंगे तो शेप नहीं दे पाते हैं, जो गड़बड़ हो जाता है। तो हमें क्या करना है कि इस तरह से eyebrow को शेप देनी है, ऊपर से और नीचे से दोनों साइड से एक जैसी शेप दे लीजिए। उसके बाद आपको धागा लेके इस तरह से बांधना है और आप देख लीजिए इतना साइज़ आपको रखना है, ठीक है। बस इस उंगली से यहाँ तक मैंने इस तरह से बताया आपको, या इस तरह से करके आप नाप लीजिए। इतना बड़ा धागा आपको लेना है, बीच में आपको बल देने हैं उसमें दो ऐसे राउंड घुमा के, और इस तरह से धागा चलाना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे ऊपर की साइड में ऐसे लगाया इसको, और इस तरह से एक साइड से मैं खींच रही हूँ तो दूसरी साइड से जो है बाल जो होते हैं वो एक्स्ट्रा जो निकल जाते हैं। तो आप जो आउटलाइन कर रहे हो उसी के साइड से आपको जो बाहर बाहर के बाल होते हैं बस उन्हीं को आपको इस तरह से रिमूव करना है। एक चीज़ तो फ्रेंड मेरे ध्यान से निकल गई, स्टार्टिंग में हमें पाउडर लगाना बहुत ज़रूरी होता है। तो मैंने यहाँ पे दोबारा से लगाया क्योंकि बाल थोड़े से वैसे हो रहे थे। पाउडर लगाने से एक फ़ायदा हो जाता है ना कि इस वहाँ की स्किन ड्राई हो जाती है और आपकी जो स्किन होती है वो नहीं खिंचती है धागे के साथ। तो मैंने इस तरह से आगे पीछे से पूरे बालों को जो है स्ट्रेच करके निकाल लिया है। थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है सेल्फ करने में, लेकिन अब जिस तरह से प्रैक्टिस करते हैं ना, तो प्रैक्टिस करने के बाद जो है सब काम आसान हो जाता है। तो मैंने इस तरह से ऊपर के बालों को रिमूव, ऊपर के बालों को निकालने के बाद मैं ले रही हूँ नीचे के आगे वाले जो बाल होते हैं सिर्फ फ्रंट साइड के, उसे मैं धागे से निकालने की कोशिश कर रही हूँ। धागे से जो है आगे से आप थोड़ा सा eyebrow को ऊपर को स्ट्रेच कीजिए। इस तरह से अगर आप करेंगे तो जो है बाल निकल जाते हैं। और बीच के बाल थोड़े से स्किन वो होती है ना, थोड़ी सी सेंसिटिव स्किन होती है, तो आपको यहाँ पे थ्रेड से बीच में नहीं चलाना है, थ्रेड बीच में आपको प्लग कर लगाना है। तो इस तरह से आपने आगे के बाल निकाले। उसके बाद मैं इस तरह से स्ट्रेच करूँगी दोनों उंगली से। देखिए इस तरह से स्ट्रेच करके आपको प्लग कर की सहायता से सारे बाल निकालने हैं। इस तरह से करने से कहता है आराम से जो है आपकी स्किन की जो होती है स्किन वो भी नहीं खिंचती है और बाल जितने जो एक्स्ट्रा रहते हैं वो आराम से पकड़ में आ जाते हैं और निकल जाते हैं। तो इसी तरह से निकालने हैं आपको भी। और प्रैक्टिस करने से कोई भी चीज़ आती है डियर। कोई भी हम लोग एक बार में सोचे ना कि एक बार में हमने ऐसे किया और आ जाए, तो ये ऐसा नहीं होता है। तो आपने जो आउटलाइन की थी जस्ट उसके किनारे किनारे से सारे बाल इस तरह से निकालिए और देखिए मेरी eyebrow कितनी क्लीन हो गई। बहुत ज़्यादा तो नहीं थे, लेकिन जितने भी थे वो ऐसे देखने में अच्छे नहीं लग रहे थे, तो मैंने सोचा एक वीडियो इसके साथ ही बना लेते हैं, आपको भी पता चल जाए कि मैं सेल्फ eyebrow किस तरह से बनाती हूँ। इसी तरह से मैंने दूसरी eyebrow को भी जो है बना लिया है। फटाफट से बना लेते हैं, उसके बाद देखते हैं फिर क्या करते हैं।
तो मेरे पास eyebrow पेंसिल में ही छोटा सा कॉम्ब दिया हुआ था, तो मैं उसी की सहायता से इसको eyebrow को कॉम्ब कर रही हूँ। उसके बाद जितने भी एक्स्ट्रा हेयर जो नीचे से निकल रहे हैं, ऊपर से जो भी दिख रहे हैं मुझे, मैं उनको कट कर रही हूँ। तो कट करने के बाद आप देखिए eyebrow का लुक कितना अच्छा आ गया है। इसी तरह मैंने दोनों eyebrow को किया है।
Eyebrow बनाने के बाद जो है आपको मसाज करना बहुत ज़रूरी होता है। और मेरी वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Okay, bye bye, thank you.